नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि व्रिटेल CL टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है व्रिटेल CL टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और व्रिटेल CL टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि Vritel CL टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए Vritel CL एक ब्रैंड नेम है Vritel CL टैबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है Vritel CL टैबलेट के अंदर सौल्ट कमपोजिशन सिलनीडीपाइन 10 mg और टेलमिसार्टन 40 mg होता है जब किसी व्यक्ति का ब्लड प्रैशर किसी एक दवा से नियंतरन में न हो रहा हो तब डॉक्तर दो दवाओं के कॉंबिनेशन वाली Vritel CL टैबलेट को लेने की सला दे सकता है Vritel CL टैबलेट का उप्योग हाइपरटेंशन होने पर किया जाता है यानि जिन व्यक्तियों का ब्लड प्रैशर अधिक रहता है उन व्यक्तियों में ब्लड प्रैशर को कम करने के लिए Vritel CL टैबलेट का उप्योग किया जाता है Vritel CL टैबलेट ब्लड प्रैशर को कम करती है और दिल का दौरा पढ़ने का और लगवा लगने के जोखिम को कम करती है क्योंकि लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वज़ा से किड्नी फेलियर, हार्ट फेलियर, दिल का दौरा पढ़ने का और लक्वा लगने का जोखिम अधिक हो जाता है। इसके अलावा लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वज़ा से आँखों की ब्लड वेसल भी डैमेज हो सकती है और आँखों की देखने की दृष्टी कम हो सकती है एक नॉर्मल व्यक्ति का ब्लड प्रेशर 120-80 होता है अगर किसी व्यक्ति का ब्लड प्रेशर उपर वाला 140 से ज्यादा और नीचे वाला 90 से ज्यादा है तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति का ब्लड प्रेशर ज्यादा है साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में व्रिटेल सी एल टैबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं ल बार बार पेशाब आना, शरीर में प्लेटलेट काउंट कम होना, सिर्चक्राना, वजन का बढ़ना, सास फूलना, सिर्दर्ध होना, उल्ती आने का मन होना, पेट में दर्ध होना, चेहरे, हाथों वपैरों में सूजन होना, घबराहट होना, दिल की धरकन का धीमा होना, कब् side effects retail CL tablet की वज़ा से हो सकते हैं. इसके अलावा कुछ व्यक्तियों में retail CL tablet की वज़ा से जो खाम और गले में खराश या गले में infection भी हो सकता है. अब हम discuss करेंगे कि retail CL tablet को कैसे लेना recommended होता है. retail CL tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है. और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है. लेकिन retail CL tablet को खाना खाने के बाद लेना ज्यादा अच्छा होता है. आम तोर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर व्रिटेल CL टैबलेट को दिन में केवल एक बार ही और शाम को सोते समय लेने की सलाह देते हैं। व्रिटेल सी एल टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको व्रिटेल सी एल टैबलेट को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि व्रिटेल सी एल टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। व्रिटेल सी एल टैबलेट के साथ दर्थ को कम करने के लिए उप्योग की जाने वाली नॉन स्टेरोइडल एंटी इंफ्लमेटरी दवाईया जैसे एसिकलोफनेक, डाइकलोफनेक, आईबुप्रोफेन और निमसुलाइड आदी दवाओं को व्रिटेल सी एल टैबलेट के साथ इन दवाओं को लेने से व्रिटेल सी एल टैबलेट की प्रभावशीलता कम हो सकती है और इसके अलावा किड्नी डैमेज होने का भी जोखिम अधिक हो जाता है ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंतरण में करने के लिए आपको व्रिटेल सी एल टैबलेट के साथ साथ नमप का सेवन कम करना चाहिए स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए और अगर आपके शरीर का वजन ज्यादा है तो शरीर के वजन को कम करना चाहिए इसके अलावा ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंतरण में करने के लिए आपको रेगूलर एक्सरसाइज करनी चाहिए व्रिटेल सीयल टैबलेट के साथ आपको शराप का सेवन नहीं करना चाहिए और व्रिटेल सीयल टैबलेट को लेने के बाद जाइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतरकता की आवशकता होती ह क्योंकि व्रिटेल CL टैबलेट को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों को मीन अधिक आ सकती है ट्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए व्रिटेल CL टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित वर रेक्मेंडेड नहीं है विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका व्रिटेल CL टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं